Hey guys welcome back. आज की ये वीडियो एक समरी वीडियो है इस चैप्टर की। इस यूनिट में हमने काफ़ी कुछ पढ़ा है। हमने लिस्ट के बारे में पढ़ा है, हमने टूपल के बारे में पढ़ा है, हमने डिक्शनरी के बारे में पढ़ा है और हमने सेट्स के बारे में पढ़ा है। और हमने लिस्ट की समरी वीडियो पहले ही बना चुकी है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे टूपल के बारे में, डिक्शनरी के बारे में और सेट्स के बारे में। तो हम सबसे पहले बात करेंगे टूपल के बारे में। टूपल क्या होता है? टूपल भी हमारा एक डेटा स्ट्रक्चर है जो कि लिस्ट की तरह है, लेकिन लिस्ट की तरह वो म्यूटेबल नहीं है, वो इम्यूटेबल है। इम्यूटेबल का मतलब क्या होता है? We can not delete, add और अपडेट दी आइटम। जैसे हम लिस्ट में आइटम को ऐड करते थे, डिलीट करते थे, अपडेट करते थे, वैसे हम टूपल में नहीं कर सकते। टूपल में जो भी एक आइटम बन गया वो बन गया। तो अब हम बात करते हैं कि हमारा टूपल बनाते कैसे हैं। टूपल बनाने के लिए हम राउंड ब्रैकेट को यूज़ करते हैं और राउंड ब्रैकेट के अंदर हम कुछ भी डालें तो हमारा वो टूपल हो जाता है। और टूपल को हम टूपल फंक्शन यूज़ करके भी बनाते हैं। यहाँ पे हमारे पास टी वन वेरिएबल है और टी वन वेरिएबल में एक टूपल बनाया हमने और टूपल में था वन टू थ्री फोर। तो ये एक टूपल है। अगर मैं इसका टाइप प्रिंट करवाऊँ और मैं सेव करके इसे रन करूँ तो ये देखिए हमारा क्लास है टूपल। तो ये एक हमारा टूपल बन चुका है। अगर मैं टूपल को प्रिंट करवाना चाहूँ तो मैं टी वन को सिंपली प्रिंट करवा सकता हूँ। मैं सेव करके अगर रन करूँ तो ये देखिए हमारा टूपल प्रिंट हो चुका है। अब हम बात करते हैं हम टूपल में कौन-कौन सा डेटा टाइप स्टोर करवा सकते हैं। हम टूपल के अंदर इंटीजर स्टोर करवा सकते हैं, हम टूपल के अंदर स्ट्रिंग स्टोर करवा सकते हैं, हम टूपल के अंदर बुलियन स्टोर करवा सकते हैं, हम टूपल के अंदर लिस्ट भी स्टोर करवा सकते हैं और हम टूपल के अंदर टूपल भी स्टोर करवा सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि अगर हमें टूपल में लूप लगाना हो तो हम कैसे लगाएंगे। तो टूपल में लूप लगाना उतना ही ईजी है जितना हम स्ट्रिंग या लिस्ट में लूप लगाते हैं। अगर हम यहाँ पे सिंपली लिखें for I in T one, I कोई भी वेरिएबल हो सकता है और टी वन टूपल का नाम है, इस टूपल का नाम है टी वन। और हम यहाँ पे चाहें तो प्रिंट करवा सकते हैं आई को। अगर मैं सेव करके इसे रन करूँ तो ये देखिए वन टू थ्री फोर अलग अलग लाइन में प्रिंट हुआ है। तो ऐसे हम लूप लगा सकते हैं टूपल में। I hope आपको इतना समझ में आया होगा। तो अब हम बात करते हैं टूपल अनपैकिंग की। टूपल अनपैकिंग में क्या होता है, अगर हमें टूपल को अनपैक करना हो, अगर मैं यहाँ पे नेम वेरिएबल में टूपल बनाऊँ और नेम लिखूँ, ओके, तो अगर हमें इन सारे वैल्यू को अनपैक करना हो टूपल से तो हम कैसे करेंगे? हम उसके लिए जितने भी टूपल में वैल्यूज़ होंगे उतने हम वेरिएबल बना लेंगे और उसको इक्वल कर देंगे टूपल के नाम से। तो इससे क्या होगा कि हमारा फर्स्ट वेरिएबल में टूपल का फर्स्ट वैल्यू स्टोर हो जाएगा और सेकंड वेरिएबल में टूपल का सेकंड वैल्यू स्टोर हो जाएगा और थर्ड वेरिएबल में हमारा थर्ड वैल्यू स्टोर हो जाएगा। टूपल में ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, टूपल अनपैकिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अगर मैं प्रिंट कराऊँ नेम टू को और मैं सेव करके इसे रन करूँ तो ये देखिए हमारा यश प्रिंट हो रहा है। अगर मैं प्रिंट करवाना चाहूँ वन को, नेम वन को, और मैं सेव करके रन करूँ तो ये देखिए हमारे पास Harsh प्रिंट हो रहा है। तो हमारे नेम वन वेरिएबल में Harsh स्टोर हो चुका है, हमारा नेम टू वेरिएबल में यश स्टोर हो चुका है और नेम थ्री वेरिएबल में मोहित स्टोर हो चुका है। तो I hope आपको इतना समझ में आया होगा। और अगर मैं इस नेम को प्रिंट करवाऊँ तो नेम हमारा पूरा का पूरा टूपल प्रिंट हो जाएगा। ये देखिए हमारा पूरा का पूरा टूपल प्रिंट हो चुका है। और अगर मैं नेम थ्री को प्रिंट करवाऊँ और सेव करके रन करूँ तो ये देखिए हमारा मोहित प्रिंट हो चुका है। तो ऐसे हम टूपल को अनपैक करते हैं। अब हम बात करते हैं डिक्शनरी की। डिक्शनरी क्या होता है? डिक्शनरी भी एक डेटा स्ट्रक्चर है जो कि अनऑर्डर्ड कलेक्शन ऑफ डेटा है with key value pair. Key value pair यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाता है डिक्शनरी में। डिक्शनरी में की वैल्यू पेयर इंपॉर्टेंट क्यों होता है? जैसे हम यहाँ पे टूपल में कोई भी आइटम स्टोर करवा सकते थे, लेकिन हमें पता नहीं होता था कि ये आइटम है क्या। तो सबसे पहले जानते हैं कि हम डिक्शनरी को क्रिएट कैसे कर सकते हैं। डिक्शनरी को क्रिएट करने के दो तरीके हैं। एक तो हमारे डिक्ट कीवर्ड से हम डिक्शनरी बना सकते हैं और हम एक करली ब्रेसेस को यूज़ करके बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम डिक्ट कीवर्ड को यूज़ करके डिक्शनरी बनाना सीखते हैं। डिक्शनरी के लिए हमें एक सबसे पहले एक वेरिएबल चाहिए। वेरिएबल के बाद हम डिक्ट कीवर्ड को यूज़ करेंगे और डिक्ट कीवर्ड के अंदर हम एक की देंगे और उसका एक वैल्यू देंगे और उसके बाद फिर से हम एक की देंगे और उसका फिर से हम वैल्यू देंगे और हमारा की वैल्यू पेयर कॉमा से सेपरेटेड रहेगा। ओके, तो हमारा इस डिक्ट वन में एक डिक्शनरी स्टोर है जिसमें की है नेम और उसका वैल्यू है Harsh Jain और एक की है एज और उसका वैल्यू है 24 और मैं इसे प्रिंट करवाया हूँ डिक्शनरी को। डिक्शनरी को भी हम सिंपली प्रिंट करवा सकते हैं और डिक्शनरी का हमने टाइप देखा है, इस वेरिएबल में कौन सा डेटा टाइप का आइटम प्रेजेंट है हमने वो देखा है। मैं इसे कमेंट आउट करता हूँ और मैं सेव करके अगर रन करूँ तो ये देखिए पहले तो पूरा का पूरा डिक्शनरी प्रिंट हो चुका है और उसके बाद टाइप है डिक्शनरी। तो I hope आपको इतना समझ में आया होगा। हम इतने को कमेंट आउट करते हैं। अब हम बात करते हैं सेकेंड मेथड की। सेकेंड मेथड हम सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं डिक्शनरी को क्रिएट करने के लिए। तो सेकेंड मेथड में हम करली ब्रेसेस को यूज़ करते हैं। जैसे हम स्क्वायर ब्रैकेट लिस्ट के लिए बनाते हैं, राउंड ब्रैकेट ट्यूपल के लिए बनाते हैं, वैसे ही हम डिक्शनरी के लिए करली ब्रेसेस को यूज़ करते हैं। और करली ब्रेसेस के बाद हम एक की लेंगे और उसका एक वेरिएबल लेंगे, फिर से हम एक की लेंगे और उसका एक वेरिएबल लेंगे। ऐसे हम कई सारे की वैल्यू पेयर बनाते हैं और हर एक की वैल्यू पेयर कॉमा सेपरेटेड होता है। और फर्स्ट मेथड और सेकंड मेथड में डिफरेंस क्या है? डिफरेंस है डबल कोट्स का। डबल कोट्स हम यहाँ पे यूज़ नहीं किए थे और हम इस वाले मेथड में डबल कोट्स को यूज़ करते हैं। और हम फर्स्ट मेथड में इज इक्वल टू को यूज़ किए थे और हम यहाँ पे कोलन को यूज़ कर रहे हैं। ये मेजर डिफरेंस है। और इसमें भी हम फर्स्ट मेथड के जैसे की देंगे और उसका एक वैल्यू देंगे। तो हम यहाँ पे एक की लिए है नेम और उसका वैल्यू है राहुल। हम एक की लिए है क्लास और उसका वैल्यू है ट्वेल्थ, और हम एक की लिए है एज और हमारा वैल्यू है ट्वेंटी। और ऐसे ही हम जितने चाहें उतने की वैल्यू पेयर बना सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि हमारा डिक्शनरी क्या कुछ स्टोर कर सकता है। डिक्शनरी में हम इंट स्टोर करवा सकते हैं, डिक्शनरी में हम स्ट्रिंग स्टोर करवा सकते हैं, डिक्शनरी में हम टूपल, लिस्ट, हम जो भी चीज़ अभी तक पढ़े हैं हम सारा चीज़ डिक्शनरी में स्टोर करवा सकते हैं। हम बुलियन भी स्टोर करवा सकते हैं, हम फ्लोट भी स्टोर करवा सकते हैं, हम सारे डेटा टाइप को स्ट्रिंग में स्टोर करवा सकते हैं।
अब हम बात करते हैं कि हम डिक्शनरी के डेटा को कैसे एक्सेस कर सकते हैं। हम डेटा को भी कई सारे वे में एक्सेस कर सकते हैं। सबसे बेसिक मेथड है डेटा को एक्सेस करने का, वो है स्टूडेंट टू, और उसके बाद स्क्वायर ब्रैकेट करके स्क्वायर ब्रैकेट में वो लिखना है जिसको हम एक्सेस करना चाहते हैं। अगर हमें नेम एक्सेस करना है तो हम नेम लिखेंगे। हम यहाँ पे की डालते हैं तो हमारे पास वैल्यू रिटर्न में आता है। अगर मैं इसे प्रिंट करवाऊँ और मैं सेव करके इसे रन करूँ तो ये देखिए हमारे पास राहुल प्रिंट हो चुका है। तो ये था कि हम सबसे बेसिक तरीका जिससे हम की को एक्सेस करते हैं, की वैल्यू पेयर को एक्सेस करते हैं। अब हम बात करते हैं मेथड्स के बारे में। हम जनरली मेथड से एक्सेस करते हैं कोई भी डेटा को, क्योंकि हमारा मेथड ज़्यादा सेफ है। तो अगर हमें डिक्शनरी में कोई भी आइटम को एक्सेस करनी है तो हम गेट मेथड को यूज़ करके करते हैं। क्यों करते हैं गेट मेथड को यूज़ करके? क्योंकि अगर मैं यहाँ पे कुछ ऐसा की डालूँ जो कि इस डिक्शनरी में है ही नहीं, तो अगर मैं इसे सेव करके अब रन करूँ तो यहाँ पे एरर आई है, की एरर। तो यही एरर से बचने के लिए हम गेट मेथड को यूज़ करते हैं। तो अगर हमें गेट मेथड को यूज़ करके किसी की वैल्यू पेयर को एक्सेस करनी है, मान के चलिए हमें सब्जेक्ट को एक्सेस करनी है, तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ लिखेंगे student two dot get. Get हमें किससे करनी है, हमें करनी है सब्जेक्ट को, तो हम यहाँ सब्जेक्ट लिखेंगे और मैं यहाँ पे प्रिंट करवाता हूँ इसे, तो हमारे पास पूरी की पूरी लिस्ट प्रिंट हो जाएगी। तो देखिए हमारी पूरी की पूरी लिस्ट प्रिंट हो चुकी है। तो हम ऐसे गेट मेथड को यूज़ करके कोई भी आइटम को एक्सेस करते हैं। पर अगर हम यहाँ पे कुछ ऐसा की डालें जो कि हमारे इस डिक्शनरी में हो ही ना, तो, तो अगर मैं यहाँ पे डालूँ स्टूडेंट्स और मैं अगर सेव करके रन करूँ तो ये देखिए हमारे पास एरर नहीं आया, हमारे पास आया नन। तो ऐसे हम गेट मेथड को यूज़ करके किसी भी वैल्यूज़ को एक्सेस करते हैं। अगर हमें किसी भी की वैल्यू पेयर को डिलीट करना हो तो हम पॉप मेथड को यूज़ करते हैं। अगर मुझे डिलीट करना हो स्टूडेंट टू डॉट पॉप, और यहाँ पे हमें बताना पड़ेगा कि हमें किस की वैल्यू पेयर को डिलीट करना है। तो हमें अगर मान के चलिए डिलीट करना है एज की को, और मैं अगर प्रिंट करवाऊँ अब स्टूडेंट टू को और मैं सेव करके रन करूँ तो ये देखिए हमारे पास एज की डिलीट हो चुकी है। यहाँ पे कोई एज की नहीं बचा अब। और पॉप मेथड जो भी डिलीट करता है उसे रिटर्न भी करता है। मैंने इसे कई बार बताया है और मैं वापस से बताता हूँ, डिलीटेड आइटम। अगर मैं डिलीटेड आइटम करके यहाँ पे वेरिएबल बनाया हूँ तो हमारे पास इस पॉप आइटम में जो भी चीज़ डिलीट हुआ है वो इसमें स्टोर हो जाएगा। और मैं अगर इसे डिलीटेड आइटम को प्रिंट करवाऊँ और मैं सेव करके रन करूँ तो ये देखिए 20 हमारा डिलीट हुआ था। तो आई होप आपको इतना समझ में आया होगा। अब हम बात करते हैं क्लियर मेथड के बारे में।
क्लियर मेथड क्या करता है? क्लियर मेथड सिंपली क्लियर कर देता है पूरे डिक्शनरी को। अगर मैं इस डिक्शनरी को क्लियर करना चाहूँ तो मैं कैसे करूँगा? मैं यहाँ पे स्टूडेंट टू डॉट क्लियर लिखूँगा और मैं इसे सिंपली प्रिंट करवाऊँगा स्टूडेंट टू को, और मैं अगर सेव करके रन करूँ तो ये देखिए हमारे पास खाली डिक्शनरी प्रिंट हुई है। अब हम बात करते हैं अपडेट मेथड की। अपडेट मेथड को यूज़ करके हम किसी भी डिक्शनरी के आइटम को अपडेट कर सकते हैं और पूरे के पूरे डिक्शनरी को भी अपडेट कर सकते हैं। तो हम अपडेट मेथड को यूज़ करके कैसे अपडेट करते हैं वो देखते हैं। यहाँ पे हमारे पास स्टूडेंट टू नाम की एक डिक्शनरी है। ये देखिए हमारे पास स्टूडेंट टू नाम की एक डिक्शनरी है। अगर हमें इस डिक्शनरी में कोई भी आइटम को अपडेट करना है, मान के चलिए हमें एज को अपडेट करना है 23 से, तो हम वो कैसे करेंगे? हम अपडेट मेथड को यूज़ करके कर सकते हैं वो। यहाँ पे मैं अपडेट मेथड को यूज़ करता हूँ। सबसे पहले हमें एक डिक्शनरी की ज़रूरत पड़ेगी जिसमें हम वो की देंगे जो कि हमें चेंज करना है। की होगी एज और उसकी वैल्यू होगी 23। ओके, अब मैं इसे अपडेट कर सकता हूँ पहले वाले डिक्शनरी में। तो सबसे पहले हमें जिसमें अपडेट करना है हम वो लिखेंगे स्टूडेंट टू डॉट अपडेट, और अपडेट हमें क्या करना है? अपडेट हमें इस पूरी डिक्शनरी को करना है। तो हम यहाँ पे डिक्ट वन लिखेंगे और मैं अगर प्रिंट करवाऊँ अब स्टूडेंट टू को और मैं सेव करके रन करूँ तो ये देखिए हमारे पास एज हो गया 23। पहले एज था 20, ये देखिए हमारे पास पहले एज 20 था, अब 23 हो चुका है। अगर वैसे ही मैं अलग से कोई की वैल्यू पेयर ऐड करना चाहूँ तो मैं उसे अपडेट मेथड को यूज़ करके कर सकता हूँ। तो मैं यहाँ पे अगर मार्क्स लिखूँ और उसका एक वैल्यू बनाऊँ टूपल में, और टूपल में मैं लिखूँ one comma two comma three comma four comma five, okay, और मैं ये अपडेट कर चुका हूँ। अब मैं प्रिंट भी करवा चुका हूँ स्टूडेंट टू को। तो हमारे पास देखिए आउटपुट क्या आएगा। ये देखिए हमारे पास लास्ट में ऐड हो चुका है मार्क्स और उसका वैल्यू है one two three four five. I hope आपको इतना समझ में आया होगा। अब हम डिक्शनरी में इन कीवर्ड को कैसे यूज़ करते हैं वो जानते हैं। तो हम इन कीवर्ड को कैसे यूज़ करते हैं? हम सिंपली जैसे लिस्ट में यूज़ करते थे वैसे ही हम इन कीवर्ड को यूज़ करते हैं। हम सिंपली इफ स्टेटमेंट लगा के वो वैल्यू लिखते हैं और वो की लिखते हैं जो हमें सर्च करना हो। अगर हमें राहुल को सर्च करना हो तो हम लिखेंगे if Rahul in student two print present else print not present. अगर हमारा राहुल नाम का कोई की प्रेजेंट होगा तो हमारा प्रेजेंट प्रिंट हो जाएगा, और अगर नहीं होगा तो हमारा नॉट प्रेजेंट प्रिंट होगा। अगर मैं सेव करके रन करूँ तो देखिए नॉट प्रेजेंट आ रहा है क्योंकि हमारे इस डिक्शनरी में राहुल नाम का कोई की प्रेजेंट नहीं है। अगर मैं यहाँ पे लिखूँ नेम और मैं अब सेव करके रन करूँ तो यहाँ देखिए प्रेजेंट आ रहा है। प्रेजेंट क्यों आ रहा है? क्योंकि by default in keyword values के लिए चेक नहीं करता है, हमारा कीज के लिए चेक करता है। तो हमारा ये नेम एक की है, इसलिए हमारा ये प्रेजेंट आ रहा है और ये कंडीशन ट्रू हो रही है। पर अगर हमें चेक करना है कोई वैल्यूज को, अगर मान के चलिए हमें राहुल को एक्सेस करना है, पर राहुल एक की नहीं है, राहुल एक वैल्यू है, तो वैल्यू को चेक करने के लिए हम डॉट वैल्यूज़ मेथड यूज़ करते हैं और यहाँ पे हम डॉट वैल्यूज़ लगाए। अब हमारा यहाँ पे राहुल लिखे अगर, और अब मैं इसे सेव करके रन करूँ तो ये देखिए हमारा प्रेजेंट आ रहा है, क्योंकि हमारे ये स्टेटमेंट अब वैल्यूज़ के लिए चेक कर रहा है। तो आई होप आपको इतना समझ में आया होगा। अब हम बात करते हैं लूप्स के बारे में। लूप्स हम कैसे चलाते हैं डिक्शनरी में। तो डिक्शनरी में लूप चलाने के दो तरीके होते हैं। पहला तरीका में हम नॉर्मल लूप चलाते हैं और सेकंड तरीके में हम आइटम्स मेथड को यूज़ करके लूप चलाते हैं। तो नॉर्मल तरीका देखते हैं हम। नॉर्मल तरीके में क्या करते हैं, for I in student two, तो अगर मैं ऐसे किया तो हमारा ये की के लिए सर्च करेगा। आई जो है ये की के लिए सर्च करेगा। ये देखिए मैंने यहाँ पे लिखा है सर्च फॉर की, और मैं अगर सेव करके रन किया तो यहाँ पे सारे कीज़ प्रिंट हो जाएंगे। तो ये देखिए हमारे सारे कीज़ प्रिंट हो चुके हैं। हमारे कीज़ थे नेम, क्लास, एज और सब्जेक्ट, और हमारा सेम टू सेम वैसे ही प्रिंट हो चुका है। अब हम बात करते हैं वैल्यूज़ को अगर चेक करना हो तो हम वो कैसे करेंगे। वैल्यूज़ को चेक करना हो तो हम डॉट वैल्यूज़ मेथड को यूज़ किए हैं हम यहाँ पे, और वैसे ही जैसे हम इन कीवर्ड में यूज़ किए थे डॉट वैल्यूज़ मेथड, वही काम कर रहे हैं यहाँ पे भी डॉट वैल्यूज़ मेथड। तो मैं अगर यहाँ पे लिखा हूँ for I in student two dot values और मैं प्रिंट करवाया हूँ आई को, तो यहाँ पे क्या प्रिंट होगी, यहाँ पे प्रिंट होगी सारे के सारे वैल्यूज़ प्रिंट हो जाएंगे। मैं इसे सेव करके रन करता हूँ। ये देखिए हमारा राहुल ट्वेल्थ ट्वेंटी और मैथ्स फिजिक्स ये सारे प्रिंट हो चुके हैं जो कि वैल्यूज़ थे। तो आई होप आपको इतना समझ में आया होगा। अब हम बिना वैल्यूज़ मेथड को यूज़ करे भी वैल्यूज़ को प्रिंट करवा सकते हैं। हम वो कैसे करवा सकते हैं, हम सिंपली यहाँ लिखेंगे for I in student two. अगर हम लूप चलाए स्टूडेंट टू में और एक वेरिएबल बनाए आई, हम इस वेरिएबल के जगह और कुछ वेरिएबल बना सकते हैं, तो हमारे ये सिंपली कीज़ के लिए चेक करेगा। ओके, अगर कीज़ के लिए चेक किया तो हम इसके मदद से वैल्यूज़ को प्रिडिक्ट कर सकते हैं। हम यहाँ स्टूडेंट टू के अंदर आई को कॉल कर लेंगे तो ऐसे हमारा वैल्यूज़ प्रिंट हो जाएगा। अगर मैं इसे सेव करूँ तो हम अभी हमारा ये कीज़ के लिए चेक नहीं करेगा, हमारा वैल्यूज़ के लिए चेक करेगा और वैल्यूज़ को प्रिंट करेगा। ये देखिए हमारा पूरा वैल्यूज़ प्रिंट हो रहा है। वैल्यूज़ प्रिंट कैसे हो रहा है मैं और एक बार आपको समझा देता हूँ। अगर हमें प्रिंट करवाना हो कोई भी आइटम तो हम वो कैसे करवाते हैं, हम यहाँ पे लिखेंगे स्टूडेंट टू डिक्शनरी का नाम और उसके बाद हम कीज़ डालेंगे जो कि हमें चेक करनी है। अगर मुझे एज चेक करनी है तो हम यहाँ एज डालेंगे और मैं इसे अगर सेव करके रन करूँ तो ये देखिए हमारा ट्वेंटी एज प्रिंट हो चुका है। वैसे ही हमारा काम कर रहा है ये वाला लूप। हम यहाँ पे स्टूडेंट टू की जगह में स्टूडेंट टू डाले हैं और हम इस की के जगह में आई डाले हैं, तो वैसे ही हमारा प्रिंट हो जा रहा है। आई होप आपको इतना समझ में आया होगा। अब हम आइटम्स मेथड के बारे में जानते हैं। आइटम्स मेथड क्या काम करती है। आइटम्स मेथड सबसे पहले हम जानते हैं आइटम्स मेथड करता क्या है। अगर मैं सिंपली प्रिंट करवाऊँ स्टूडेंट टू डॉट आइटम्स, तो ये क्या काम करेगा, ये सारे की वैल्यू पेयर को एक टूपल में कन्वर्ट करके हमारे को प्रिंट करवाएगा। ये देखिए हमारा प्रिंट करवा रहा है name Rahul, class twelfth, age twenty, subject, पूरे के पूरे लिस्ट। तो ऐसे हमारा प्रिंट करवा रहा है। तो हमारे ये एक टूपल के अंदर है, की वैल्यू पेयर एक टूपल के अंदर है, तो हम टूपल को अनपैक कर सकते हैं और वही किए हैं हम यहाँ पे फॉर लूप में। हम आइटम्स मेथड को यूज़ करके फॉर लूप को बड़े ही आसानी से चला सकते हैं। तो ये देखिए हमने वही किया है, यहाँ पे टूपल था, आइटम्स मेथड हमें टूपल्स प्रोवाइड करेगा और हम टूपल को ही अनपैक किए हैं। तो हम कीज़ और वैल्यूज़ में टूपल को अनपैक किए हैं और हम यहाँ पे प्रिंट करवाएं कीज़ और वैल्यू। तो हमारे पास क्या प्रिंट होगी, सबसे पहले की प्रिंट होगी, उसके बाद कोलन आएगा, उसके बाद वैल्यूज़ प्रिंट होगी। और मैं अगर इसे सेव करके रन करूँ तो यहाँ पे हमारा नेम की है राहुल, उसका वैल्यू है, क्लास की है और उसका वैल्यू है ट्वेल्थ, और ऐसे ही हमारा पूरा डिक्शनरी प्रिंट हो चुका है। तो I hope आपको इतना समझ में आया होगा। मैं इसे कमेंट आउट करता हूँ। अब हम बात करते हैं सेट्स के बारे में। सेट्स भी हमारा एक डेटा स्ट्रक्चर है। सेट में भी हम कई सारे आइटम स्टोर कर सकते हैं, लेकिन हमारा सेट में मेन चीज़ क्या है, हम उसमें सिर्फ और सिर्फ यूनिक आइटम ही स्टोर कर सकते हैं। और हमारा सेट अनऑर्डर्ड होता है और अनइंडेक्स होता है। इन दोनों भी हमने बात किया था ये सब क्या है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं हम सेट को कैसे बनाते हैं। सेट को बनाने के लिए हम कर्ली ब्रेसेस को यूज़ करते हैं। जैसे हम डिक्शनरी में कर्ली ब्रेसेस यूज़ करते थे वैसे ही हम सेट में भी यूज़ करते हैं, लेकिन हम डिक्शनरी में की वैल्यू पेयर डालते थे और सेट में हम की वैल्यू पेयर नहीं डालते हैं। तो हाँ, ऐसे हम सेट्स को बनाते हैं। अब हम बात करते हैं सेट में हम क्या कुछ स्टोर कर सकते हैं। सेट में हम इंटीजर स्टोर करवा सकते हैं, हम सेट में स्ट्रिंग स्टोर करवा सकते हैं, हम सेट में फ्लोटिंग पॉइंट वेरिएबल स्टोर करवा सकते हैं, लेकिन हम सेट में लिस्ट स्टोर नहीं करवा सकते, हम सेट में टुपल स्टोर नहीं कर सकते। अगर हम वो करेंगे तो हमारे पास एरर आएगी। अब हम बात करते हैं हम सेट को लिस्ट में कैसे यूज़ कर सकते हैं। अगर मान के चले हमारे पास एक लिस्ट है और लिस्ट में आइटम प्रेजेंट है, कुछ इंटीजर आइटम है zero two one two one two four four, तो इसमें कई सारे डुप्लीकेट वैल्यू है। जैसे हमारा टू यहाँ पे तीन बार आया है, चार भी तीन बार आया है, वन भी दो बार आया है। इसमें से सारे यूनिक वैल्यू को बस रखना है और बाकी डुप्लीकेट वैल्यू को हटाना है। तो हम उसे कैसे करेंगे, हम सेट मेथड को यूज़ करके कर सकते हैं। अगर मैंने यहाँ पे L two is equal to set L one अगर ये किया है और मैं अगर सेव करूँ और मैं और मैं अगर इसे प्रिंट करवाऊँ तो पहले हमारा लिस्ट ऐसा था जिसमें कई सारे डुप्लीकेट वैल्यू थे और अब हमारा लिस्ट एक सेट में कन्वर्ट हो चुका है और सेट में कोई भी डुप्लीकेट वैल्यू होता ही नहीं है। तो हमारा ये ऐसा आउटपुट आया। अब हम बात करते हैं सेट के कुछ यूनिक फीचर के बारे में जो कि सेट को बाकी लिस्ट और टुपल से अलग बनाता है। तो हम सेट में मैथमेटिकल ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं, जैसे हम यूनियन निकाल सकते हैं, जैसे हम इंटरसेक्शन निकाल सकते हैं सेट में। तो उसके लिए हम दो सेट बनाते हैं सबसे पहले। तो हम Python में यूनियन को दो तरीके से बना सकते हैं। पहला तो हम पाइप साइन को यूज़ करके बना सकते हैं और सेकंड हम यूनियन मेथड को यूज़ करके बना सकते हैं। तो हम यहाँ पे पाइप साइन को यूज़ करके यूनियन नाम के वेरिएबल में S1 और S2 का यूनियन बनाया है और हम इसे प्रिंट करवाए हैं यूनियन को तो हमारे पास क्या आउटपुट आएगी? ये देखिए हमारे पास आउटपुट आई है one two three four five six seven eight nine. और हम यूनियन यूनियन मेथड को यूज़ करके भी बना सकते हैं। यूनियन मेथड को कैसे यूज़ करेंगे? अगर हमें S1 और S2 का यूनियन निकालना है तो हम यहाँ लिखेंगे S1 dot union S2 और मैं इसे प्रिंट करवाया हूँ। आप चाहें तो इसे भी स्टोर करवा सकते हैं किसी और वेरिएबल में। और मैं इसे सेव करके रन करूँ तो ये देखिए हमारे पास यूनियन आ चुकी है। तो हम ऐसे यूनियन निकाल सकते हैं। हम सेम टू सेम इंटरसेक्शन भी ऐसे निकाल सकते हैं। इंटरसेक्शन क्या होती है? इंटरसेक्शन कॉमन वैल्यूज़ होती है जो कि दोनों में हो। दोनों सेट में हमारे जो वैल्यू है वो है इंटरसेक्शन। तो जैसे हमारे दोनों सेट में फोर फाइव सिक्स कॉमन है, ये देखिए हमारा four five six S one में भी है और four five six set two में भी है। तो ये हो गया हमारा इंटरसेक्शन। तो अगर हमें इंटरसेक्शन निकालनी है तो इंटरसेक्शन भी हम दो तरीके से निकाल सकते हैं। इंटरसेक्शन हम एंड ऑपरेटर को यूज़ करके भी निकाल सकते हैं और हम इंटरसेक्शन मेथड को यूज़ करके भी बना सकते हैं। तो अगर हमें एंड ऑपरेटर को यूज़ करके इंटरसेक्शन बनाना है तो हम I is equal to S one and S two ये किया और मैं प्रिंट करवाया हूँ आई को और मैं सेव करके रन करूँ अगर, तो ये देखिए फोर फाइव सिक्स प्रिंट हुआ है। और हम same to same intersection intersection method को यूज़ करके भी बना सकते हैं। इंटरसेक्शन मेथड को यूज़ करके हम एस वन डॉट इंटरसेक्शन और एस टू, हमें इन दोनों में इंटरसेक्शन जानना था तो हम यहाँ पे इन दोनों का वेरिएबल का नाम लिखे और हम इसे स्टोर करवाए हैं आई वन में और हम आई वन को प्रिंट करवाए हैं। और मैं अगर सेव करके इसे रन करूँ तो ये देखिए हमारे पास four five six four five six print हो चुका है, जो कि हमारा इंटरसेक्शन था। तो आई होप आपको ये सारे चीज़ें के बारे में पता चल गया होगा। अगर आपको ये सारे चीज़ क्लियर हो चुके हैं तो आप रेडी है नेक्स्ट चैप्टर में मूव ऑन करने के लिए। और अगर आप ये सारे चीज़ अच्छे से समझ चुके हैं तो कॉन्ग्रेचुलेशन, आपने कई सारे चीज़ समझ लिए हैं। हमने इस चैप्टर में कई सारे लाइन के कोड लिखे हैं, हमने लगभग 900 लाइन के कोड लिखे हैं इस चैप्टर में, और मैंने एक एक लाइन के कोड आपको समझाए हैं। अगर आपको इतना समझ में आ चुका है तो कॉन्ग्रेचुलेशन, ये सब चीज़ें कई सारे लोगों को पता नहीं होती है। Thank you for watching this video and please like my video and subscribe to my channel for more quality content.